कि यहां पर होने क्या वाला इस तरीके से यहां पर नंबर प्लेट लगी थी तो सबसे पहले हम कि इसको यहां से कर दिया है अब यहाला जो क्लैंप है इसके उपर हम वाइजर फिट करने वाले तो फटाफट से प्रोसे स्टार्ट करते हैं एक बार वाइजर की हम मार्किंग ले लेते हैं कि उस पे होल्ण कहां करने बढ़ेंगे इस बाइक का नहीं है वाइजर आता है यूनिवर्सल इस होल्स होने के बाद में वाइजर दिख़ा है कुछ-कुछ ऐसा यहाँ पर एक होल जो चुका है यहाँ पर हो चुका है सेकेंड होल और बाकी जो होल से इसको हम बाद में फिल करवा लेंगे और बाइक के उपर ये कुछ-कुछ इस तरह से लगने वाला है तो फटावट से इसका प्रोसेस भी स्टार्ट करते है तो गईज यहां पर हम इसके उपर जो थोड़ी बहुत प्लास्टिक लगावा है उसको निकाल रहे है पेट्रोल यूस करके आप लोग सबसे पहले ही काम यही करना कि इसके उपर जितना भी प्लास्टिक लगावा है सारा निकाल लो वरना बाद में चिपक जाता है और सो गईज यहां पर पीछे हमें एक छोटा सा फॉम का टुकड़ा एड़जस्ट कर रहे है ताकि यह ज़्यादा आवाज ना करे बिकॉज यह दो स्कुरू पर हम अटका रहे हैं तो थोड़ा सा हिलने के चांसे यहां पर रहेंगे जिससे तोड़ा सा नॉइस आएगा और यहां पर फॉम को लगाने से नॉइस जो है पूरा का पूरा खतम हो जाएगा और बाद में हमें इसको रैप करवाने वाले हैं ना गिर राज बाई मैट ब्लैक और इस तरीके से यहां पर वाइजर कंप्लीट रेडी हो चुका है काफी ज्यादा बल्की लूक आ चुका है बाइक का मैं आप लोग को रिकमेंड करूंगा कि अगर आप वाइजर लगवाना चाहते तो यह वाला बेस्ट वाइजर हो सकता है आपका क्या कहना ह पूरिंग से तोड़ा मिलता जलता वाइजर है करने कहीं वहाँ मिल सकते हैं अपने लोग उससे और बल्की नेस आजएगी और नेक्स मोडिफिकेशन भी जल्दी आने वाली इसी बाइक के उपर में है ना गिराज भाई को आप कमेंट सेक्शन में बोलो कि इस वाली बाइ बहुत जल्दी करवाएं विकॉज इससे पहले हमने इसके मोडिफिकेशन किया था हजाड वाला जो की यह रहा पचास रुपे के अंदर में हमने इसमें हजाड इंस्टॉल करवाए थे और इसी टाइप की मोडिफिकेशन के लिए आप हमारे मोनु बया को कॉन्टैक्ट कर नमबर यहां पर आपको मिल गया प्लस इस वाली स्लाइड के बाद में एक और आपको देखने को मिल जाएगी आप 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 कि कि एलड़ बस्ट्स्ट्स्ट्स्ट्स्ट्ड कर दिड़े कि